हेलो दोस्तों, KLD CLASSES में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे भारत में बच्चों की जो मौत हो रही है, चाहे किसी भी कारण से, छोटी-छोटी जो समस्याओं के कारण से हो रही है, उसका सबसे बड़ा जिम्मेदार कौन है, ये हम बात करेंगे। क्योंकि एक रिपोर्ट के माध्यम से पूरी जानकारी मैं आपको बताऊंगा। एक रिपोर्ट पेश किया गया है, बताया गया है कि एक अध्ययन के अनुसार भारत के अस्पतालों में इस समय प्रेजेंट टाइम में 2020 की मैं बात कर रहा हूँ, 4 लाख डॉक्टर के पद खाली हैं, 40 लाख नर्स के पद खाली हैं और 7 लाख बिस्तरों की कमी भारत देश में पूरे किसी भी ऐसा राज्य नहीं जहां पे ऐसी कमी नहीं देखी गई है। जो इतनी बड़ी आबादी पे सबसे बड़ा कह सकते हैं कि 2027 में दुनिया का सबसे बड़ा आबादी वाला देश भारत हो जाएगा। ऐसे देशों में अगर 4 लाख डॉक्टर, 40 लाख नर्स और 7 लाख बिस्तरों की कमी है प्रेजेंट टाइम में, तो क्या स्थिति हो सकती है, इसका आप अंदाज़ा लगा ही सकते हैं। वहीं भारतीय सरकार ने भी इस रिपोर्ट को माना है, उसने माना कि हाँ अभी भी जो हमारा स्वास्थ्य क्षेत्र है उसमें कमी है। इन्होंने बताया कि भारत में हर दिन एक साल से कम आयु के लगभग 2350 बच्चों की मौत हो जाती है। एक साल से कम की बात किया जाए, जो होते हैं ना कि बच्चा पैदा हुए या पेट में इस तरह से डिलीवरी होने वाले कंडीशन में ही एक साल से कम आयु के लगभग 2350 बच्चों की मौत हो जाती है। 2014 में बताया गया था कि 2014 में पैदा होने वाले 1000 बच्चों में से 39 ने अपना पहला जन्मदिन नहीं देखा होता है। या मौजूदा समय में 2014 में 39 था, वही मौजूदा समय में 2020 की बात कर लिया जाए तो ये जो आंकड़ा है ये आपका 33 है। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के मुताबिक भारत में सालाना लगभग 2 करोड़ 60 लाख बच्चे जन्म लेते हैं। 2 करोड़ 60 लाख बच्चों में से 8,50,000 नवजातों की हर साल मृत्यु हो जाती है। वो अपना पहला जन्म दिवस नहीं मना पाते हैं। इन नवजातों की मृत्यु का कारण कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बहुत बड़ा कारण नहीं है, बस छोटी-छोटी जैसे है सेप्सिस है, इन्फेक्शन है, डायरिया है, सांस लेने में दिक्कत है, हाइपोथर्मिया और कम वजन से जुड़ी समस्याओं के में से ही कुछ न कुछ बच्चों को हो जाता है, जिसके कारण से प्रतिदिन भारत में 2350 बच्चों की मौत होती है। ये आंकड़ा है, सरकारी आंकड़ा है, ये आप इस तरह से जाके चेक कर सकते हैं। जो स्वास्थ्य मंत्रालय का जो इस तरह से वेबसाइट होता है वहाँ से इसको आप निकाल भी सकते हैं। वहीं यूनिसेफ संस्था ने माना कि 80% मौतों के पीछे समय से पूर्व होने वाले जन्म, जन्म के समय होने वाली जटिलता, निमोनिया तथा संक्रमण की समस्याएं जैसे कारण भी जिम्मेदार हैं। संसाधनों की कमी की बात करें तो भारत में स्वास्थ्य सुविधाओं का खासा अभाव देखा गया है। डॉक्टरों और नर्सों की संख्या में कमी भारत की स्वास्थ्य समस्याओं का मुख्य कारण है, ये आपको भी पता होगा, सभी को पता होगा कि कहीं पे भी कोई भी अगर स्वास्थ्य में कमी है तो वहाँ पे डॉक्टर की कमी है, नर्सों की कमी है और बेडों की कमी है। अगर इसी तरह से अगर कमी रहा तो आगे और भी स्थिति गड़बड़ हो सकती है। जिस तरह से चीन में कोरोना वायरस फैला, भारत में भी पुष्टि हो चुकी है 3 से 4 मामले आ भी चुके हैं। अगर इसी तरह से ये मामले और बढ़ें तो स्थिति भारत में और गड़बड़ हो सकती है। जब चीन में इस तरह से इसको कंट्रोल नहीं किया जा सका, जो आगे बहुत ही टेक्नोलॉजी में या इस तरह स्वास्थ्य के क्षेत्र में बहुत आगे है, तो भारत में क्या स्थिति होगी इसका आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। प्रति हज़ार लोगों पर ब्राज़ील में अगर बताया गया है कि जो बेडों की संख्या है वो अन्य देशों में देखा जाए तो वहीं प्रति हज़ार लोगों पर ब्राज़ील में जहां बेडों की संख्या है दो दशमलव तीन है, वहीं भारत में प्रति उपलब्धता जीरो दशमलव सात। स्वास्थ्य सुविधाओं की कमी के कारण तो बच्चों की मौत हो ही रही, वहीं दूसरा कारण ये भी बताया गया है कि सामाजिक कारण भी होते हैं बच्चों के मौत का। जैसे बेटी बेटा में भेदभाव भी नवजात मृत्यु दर में वृद्धि का एक बहुत ही कारण भारत में माना गया है। यूनिसेफ के मुताबिक दुनिया के बड़े देशों में भारत एकमात्र देश है जहां लड़कों की अपेक्षा लड़कियों की मृत्यु दर अधिक होती है। यही सामाजिक भेदभाव यहाँ पे है। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे के अध्ययन में पता चला था कि 2015 के मुकाबले 2016 में पाँच वर्ष से कम उम्र की लड़कियों की मृत्यु दर में 11 परसेंट का इजाफा हुआ है। ये सामाजिक के कारण से हो रहा है। लोग लड़कियों को कम पैदा करना चाहता है और लड़कों को अधिक, इसी के कारण से ये जो लड़कियों की जो मौत हो रही है ये प्रतिवर्ष वृद्धि दर्ज की जा रही है। गौर करने वाली बात यह है कि अस्पतालों में मरने वाले अधिकांश बच्चे समाज के निचले तबके के होते हैं, एस सी एस टी इस तरह से इस कैटेगरी के जो बच्चे होते हैं उनकी मौत सबसे अधिक भारत में दर्ज की जाती है। यह तथ्य केवल स्वास्थ्य व्यवस्था की खामियों की पोल नहीं खोलता, बल्कि समाज में व्याप्त कमियों को भी उजागर करता है। जैसे आप कुछ एग्जाम्पल ले सकते हैं कि भारत के इन शहरों में भी हाल ही में बच्चों के बहुत अधिक सौ दो सौ बच्चों की मौत इसी इस तरह से अभी हाल ही में हुई है। जैसे कोटा में देख सकते हैं, राजस्थान के कोटा, मुजफ्फरपुर, इस तरह से बिहार के मुजफ्फरपुर, वहीं उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में हुई मौतें घूम फिर कर कुपोषण, डॉक्टरों की कमी, खोखली पड़ी तीन स्तरीय चिकित्सा व्यवस्था, प्रशासनिक अक्षमता, अशिक्षा और जागरूकता की कमी के कारण से इन सभी जो बच्चे हैं इनकी मौत हुई है, जिसकी झलक जन स्वास्थ्य में रोज देखते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में गर्भवती महिलाओं में कुपोषण की कमी भी समस्या एक तरह से मानी गई है, यानी कि महिलाएं मां बनने से पहले ही कुपोषण का शिकार हो जाती हैं। इस वजह से प्री टर्म डिलीवरी का खतरा बना रहता है, यानी समय से पहले से पहले प्रसव हो जाने से बच्चे संक्रमण के प्रति अत्यधिक सुभेद हो जाते हैं, जिन पर बीमार होने का खतरा हमेशा बना रहता है। एक रिपोर्ट भी बताया गया था दो हज़ार उन्नीस सितंबर में, लासेंट में सितंबर दो हज़ार उन्नीस में प्रकाशित रिपोर्ट के मुताबिक भारत में पाँच पाँच वर्ष आयु के बच्चों की मौत के अड़सठ परसेंट मामलों का कारण कुपोषण ही बताया गया था। समझना होगा कि बच्चों की मृत्यु न केवल देश के मानव संसाधन बल्कि इससे भी आगे मानव पूंजी की बर्बादी होती है। यकीनन इससे देश की प्रगति और उसके विकास में रुकावट पैदा होती है। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता या सरकार भी इसको इनकार नहीं कर सकती है कि हम एक स्वस्थ राष्ट्र का निर्माण तभी कर सकते हैं जब हमारी शिक्षा का स्तर एक तरह से अनुकूल होगा और या उस लेवल का होना चाहिए। सभी लोग पढ़े लिखे होंगे तभी ये जो बच्चों की मौत हो रही है, चाहे वो कुपोषण के कारण से, चाहे वो जागरूकता के कारण से, चाहे वो जो सामाजिक तनाव है या बेटी और बेटों में, उसके कारण से जो मौत हो रही है उसको हम तब तक नहीं रोक पाएंगे जब तक इन कमियों को दूर नहीं करेंगे।
इस कारण से न केवल बाल विवाह को बढ़ावा देता है, बल्कि बेटी बेटा में भेदभाव करे भी जन्म देता है। वहीं शिशुओं की मृत्यु में बड़ी वजह है अशिक्षा। महिला मां बनने पर शिशुओं की देखभाल नहीं कर पाती हैं। कम उम्र पर शादी करने से मां बनने पर शिशुओं और मां दोनों के इस तरह से जान का खतरा रहता है। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जिस तरह से जो लड़कों का एज शादी करने के लिए इक्कीस साल था और लड़कियों का अट्ठारह साल था, अब लड़कियों का भी एज अट्ठारह से बढ़ाकर इक्कीस साल कर दिया जाएगा। लिहाजा हमारी सरकारों को शिक्षा सभी तक पहुंचाने को सुनिश्चित करने का करने की ज़रूरत है। सरकारी अस्पतालों में सुविधाओं का अभाव होना कोई नई बात नहीं है। आप चाहे किसी भी राज्य की देख सकते हैं कि जो सरकारी अस्पताल में जो चाहे वो डॉक्टर को हो या बेड को हो, हर चीज़ में कमी है। वहीं जो जो प्राइवेट होते हैं, जो निजी होते हैं, वहाँ पे हाई जो इस तरह से फैकल्टी होती है। ये सबसे बड़ा भारत में कमी बात की गई है। नई स्वास्थ्य नीति के तहत नई जीडीपी का ढाई परसेंट स्वास्थ्य सेवा पर खर्च करने का प्रावधान किया गया है, लेकिन इन ढाई परसेंट में से कितना खर्च होता है? मात्र एक दशमलव एक पाँच परसेंट हिस्सा ही स्वास्थ्य सेवाओं पर खर्च होता है। यही कारण है कि अस्पताल में काफ़ी अभाव देखने को मिलता है। भारत में अब यह पैटर्न बन चुका है, चाहे आप किसी भी राज्य का, अभी हाल ही में आपने कोई इस तरह से राजस्थान में देखा, उसके बाद उत्तर प्रदेश में देखा, इसके बाद बिहार में भी आपने देखा होगा। अब यह भारत में पैटर्न बन चुका है कि किसी भी त्रासदी, जो बड़ी बड़ी त्रासदी होती है, उसके समय के बाद शासन प्रशासन जागता है और कुछ ही समय के बाद दोबारा वही सो जाता है। वो कहता है कि इनकी गलती है, उनकी गलती है, जो समाज में भेदभाव है, ऐसी गलती के कारण से वो अपनी गलती या जो इस तरह से डॉक्टरों की कमी, बेड की कमी या दवाओं की कमी को कभी भी नहीं मानता है, सरकारी गलती नहीं मानता है। दरअसल सरकार अपने नागरिकों को करुणा और चिंता के चश्मे से देखना बंद कर दी है। दुर्भाग्य से इस तरह की उदासीनता व्यापक स्तर पर विद्यमान हो चुकी है भारत देश में। इस उदासीनता में गांव का एक मुखिया से लेकर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों के कुछ डॉक्टरों और राजनीतिक नेता तक शामिल हैं। दर, दरअसल इसकी एक लंबी श्रृंखला है जो अंदर सिस्टम के खोखला कर रही है। कुल मिलाकर एक स्वास्थ्य राष्ट्र के लिए निर्माण के लिए नीति नियताओं को अपनी राजनीतिक इच्छा शक्ति की प्रबल बनाने की जरूरत है। इस मामले को गंभीरता से समझने की जरूरत है, सोचने की जरूरत है, चाहे वो राज्य सरकार हो, केंद्र सरकार हो, सभी को ये इन बच्चों के जो मौत हो रहे हैं, चाहे वो अभी कोटा में हुआ हो, गोरखपुर में हुआ हो या मुजफ्फरपुर में हुआ, ऐसे कई स्थानों पे हुए हैं, उसके सभी को लेकर एक तरह से एक कड़ी को जोड़कर हमें देखना होगा कि क्यों इतने अधिक मात्रा में 100-200 बच्चों की मौत अचानक क्यों हो जा रही है। इस पर जब तक विचार विमर्श नहीं किया जाएगा, केंद्र सरकार और राज्य सरकार जब तक मिलकर नहीं करेगी, तब तक इस इस तरह से जो घटनाएं हो रही हैं, बड़ी बड़ी जो घटनाएं हो रही हैं, उसको आप कंट्रोल नहीं कर सकते। इसी प्रकार से बने रहिए, जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको जरूर सूचित करूंगा। इसी प्रकार से बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का KLD CLASSES की ओर से धन्यवाद।